हेलो फ्रेंट्स मैं संजी चौबे एक बाद फिर आपका चैनल में स्वागत करती हूं और आज का हमारा टॉपिक है प्रसिडेंट आज हम भारत के राश्टपती के बारे में पढ़ेंगे और इस टॉपिक से रिटेर जितने भी टॉपिक से मैं दो या तीन वीडियो में आप रजह सबसे पहले हम अप्री समें शौर्धार में बात करते हैं वारी संद्धार पारट फॉर सॉई पाइप में पार्ट में यूनीन गॉपर्मेंटन जो कि हमारी संटर लेवल पर काम करती है और डैलियू उसरी इन्हीं गॉवर्मेंट में आर्टिकल 52 से अधिकल 52 से ज़ सब्सक्राइब में भारत के राश्टपती होगा यह आर्टिकल 52 क्या कहता है कि हमारे सब्सक्राइब अब राश्टपती के लिए आर्टिकल 53 जो भी इंपॉर्टेंट आप आर्टिकल वह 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 आपको साथ के साथ बताते जाती हूं आपको 53 पर का गया है कि प्रेजडेंट होग दाप एब्सक्राइब सब्सक्राइब होता है उसमें उसे और वह उन पावर्ट को या तो खुद यूज करता है या विद अब उसके सब्सक्राइब प्रेजडेंट कौन होंगे तो हम बाते हैं और बात करते हैं और यह आटिकल 53 में कहा गया है कि जो प्रेजडेंट है वह सारी जुटी पावर्स को खोल्ड करता है और वह या तो इनको यूज करेगा अपने खुद या फिर अपने सब्सक्राइब प्रेजडेंट की है से अब उसके सब्सक्राइब होते हैं यह मैंने एक पिक्चर बनाया है कार्टून टाइक का ताकि आपको इजी समझना है सबसे पहले है हमारे प्रस्डेंट यहीं जो हैड होते हैं आपको दोस्तों है अदो होता है एंट प्रमेल है यह सिर नाम मात्र क प्राइम प्राइम मिलिस्टर को जो हमारे नामनात को विन यह क्या है और हमारे देश का राश्ट्रपती होगा यह कौन साथिकल 52 आर्टिकल 52 कहता है देज़े प्रवज़ेंट अफ इंडिया इन वा सब्सक्राइब स्कते हैं कि सेंड्र इसको सब्सक्राइब जासिटेब से ऐसे के मेंबर है यह चीफ डेश्यों है और यह सब्सक्राइब याइटी देवी की तराजू होती है चीफ जट्रेस्टिस ओंडिया को सब्सक्राइब यह सभी मिलके जो है हमारे देश की हमारे जेश की गर्रेंट होती है उसके सारे रोन रोड को एक्सक्राइब करते हैं यादि और यह जितनी भी एक्जिकिटीव पावर है वो राश्कती होड करता है और यह खुद विस्टर और वाइदा है अब हम आते हैं कि हमारे प्रेजिदेंट का इलक्षन कैसे होता है और प्रेज़िदेंट और अधिया तो सबसे पहले बात करते हैं कौन सा इसा पर्टेन है जिसको हम अमारा देश का प्रेजिदेंट यानि राश्क्ति चुन सकते हैं आपको पता है दोस्तों जैसे आईस के एक्जाम होते हैं या रस के लिए उसके लिए एक एक एलिजिबिल् जो बन सकता है उसके लिए भी योगिताई है और वह आर्टिकल 58 में डिफाइन है एलिजिबिल्टी अप्रेज़िदेंट डाटिकल 58 सबसे पहले आते हैं तो देश का यानि इंडिया का राश्क्ति बनना है उसे तो सबसे पहले क्यों आजिए इंडिया भारत का नागरिक भारत का नागरिक नहीं है तो भारत का राश्क्ति हमसे नहीं बना फिर उसकी एज पर आते हैं ठीक है सिरीजिबिल्टी इंडिया है तो बच्चे को तो प्रसेड़न रहा नहीं सब्सक्राइज सब्सक्राइज होनी चाहिए उसकी कम से कम 35 साल पूरी कर चुका हो ताकिन इ कुझए छीन शूट भी अटलिस 30й सकतात च तो जो भी हमारा फिरियूर को सब्सक्राइज बने का महले की रखता है वो परसन हमारा क्या बन सकता है यह मैंने कार्टून में आया है सपोस्ट की यह हमारे रामनात को भी बने हुए हमारे प्रेज़टन तो यह लोग सबाव राजसबा क्या मेंबर इलक्त होने की भी रखते थे इसलिए हमने रश्थती बनाया दूसरा नेक्स फोर्ट इनका कि शुड्ण नोट हौड फोस्ट ऑफ प्रॉफिट अंडर ऐनी लेवल उफ गौवर्मेंट और अन्य आप्टनाईजेशन यानि कि सी भी गौवर्मिट वर याकि सी पी ऑफ निजैशन में उनने कोई पोस्ट आप प्रॉफिट यानि कि सी भी लापके पद्वेज़ ना हो याने कोई गौर्मेंट जॉब उनके पास ना हो ना तो किसी फॉर्मेंट में और ना किसी अदफ अगर्नाइजेशन ने सेकेड लास्ट पॉइंट है फिफ्ट पॉइंट पार्च इसमें एलजीबिटी क्राइटेरिया है फिफ्ट है मेंबर पार्लियमेंट ऑफ सब्सक्राइब नहीं होने है ठीक है दोस्तों तो यह है एक प्रेस्डेंट क्यों इलैक्ट होने के लिए सबसे पहले सिल्जन ऑफ इंडिया हम भारत के नावरी को दूस्ता हमारी एल्स थर्टीफाइज हो जाए ठीक है अभी मेरी नहीं हुई है इसलिए मैं परिज़ेंट नहीं बन सकती हूँ सब्सक्राव सब्सक्राव की नहीं होना चाहिए ज़िए हम राश्पती बनना चाहते है तो किसी भी इस्टेट लेजिस्लेटिव पार्लियम्मेंट ऑफ एनिस्टेट लेजिस्लेटिव यारी किसी भी विधान सबाते नहीं होने चाहिए यह पाच योगिता हैं यह भी भार्तिय नागरिक में आ जाती है तो ही और शी शूड़ बीदा प्रेजिडेंट आफ इंडिया अब ऐसे अब उसके लिए हमारा एलक्षन होगा ठीक है एलक्षन कैसे होगा यह मैं आपको नेक्स वीडियो में बताऊंगी अभी मैं कुछ इंप्राइब बता देती हूं कि कितना होता है यानि कारेकार है यदि हम राष्ट्पति बन जाते हैं तो हम कितने सालों के लिए काम करेंग करेंगे ठीक है सब्सक्राइब हमारे रामनाथ कोविन जी है जब से नों ने पोस्ट होल्ड किया है जब से यह पत्प्राइब है तो आर्टिकल 561 आर्टिकल 561 इसमें राश्ट्पति का जो टैन्यूर है जो कारिकाल है कितने साल काम करेंगे यह डिफाइंड है इन अवां ठीक है दोस्तों यानि पास साल यह राश्ट्पति बना सकते हैं और यदि और यदि इनका पर्द जू टू एनी रिजन यदि वेकेट हो जाता है खाली हो जाता है तब क्या होगा उसमें आर्टिकल 65 हमारे कॉंस्टिशन में गिवन है यह रामनाथ कोविन जी यदि अपना इसके बाद उस पॉस्त को सड़ण नीं क्योंकि इतनी प्र slips को कौन HR करे गा तो जैसे की पीकेट होति है खाली होती है दो उसकी जगह सबसे पहले तो व्यस प्रसिद्ध होगा वोंगी पोसको ऑलड करेगा इसकी बाद से यदि वा समय थे टी खाली है वारली है तो फिस सुप्रीम कोड का जो चीव जस्टिस होगा वह हमारे इंदिया का प्रसेड़ की पोस्ट को फोल्ड करेंगा इस प्रीम कोड का चीव जस्टिस तो यह आर्टिकल क्या हमसा कहता है याणि किसी कारण तो उसकी जगें जो भी वाइस प्रसेड़न होगा यह चीफ जस्टिस होगे वह उसमय कांट्री इंडिया के रूप में काम करेंगे तो यह कहता है हमार आर्टिकल 65 आप राश्ट्रपती का इलक्षिन कैसे होता है कैसे हम राश्ट्रपती को चुनते हैं यह मैं आपको बताती हूं अपने नेक्स वीडियो में थैंक्यू वेरी मुश्ट